गाईज इंडिया के सबसे अमीर आदमी के बारे में तो हम हमेशा ही बात करते हैं लेकिन आज इस वीडियो में हम आपको पाकिस्तान के सबसे अमीर आदमी के बारे में बताएंगे पाकिस्तान का सबसे अमीर आदमी है शाहिद खान जब शाहितकान अमेरिका गए थे तब उनके पास महज 500 डॉलर ही थे और उसके बाद वो ओटोमोटिव कमपनी फ्लेक्स इन गेट में इंजिनरिंग डिरेक्टर के पद पर जोब करने लगे फिर उन्होंने खुद की बचत से 11 लाक रुपे और फिर बैंक से 37 लाक रुपे का लोन लेके उसी कमपनी को खरीद लिया जिसमें वो काम करते थे और आज उनकी कुल संपत्ती 8.9 बिलियन डॉलर्स यानि के लगबग 60,000 करोड रुपे है Guys, Volvo जो कि एक कार कमपनी है उसने एक समय पर एक ऐसे बड़े मोके को गवा दिया था जिसके जरीए वो करोडो रुपे कमा सकता था दरसले बात है साल 1969 की जो Volvo के इंजिनियर नीज बोलीन ने 3-point seat belt का invention किया उससे पहले तक सिर्फ 2-point seat belt ही चलती थी जो कि हमारी lower body के लिए low protected थी लेकिन जब Volvo ने इस 3-point seat belt को बनाया तब उसका patent free रखा और सभी कार इंडस्ट्री को safety के लिए उसे free use करने की permission दे दी इसके बात साल 1968 में जब US government ने seat belt को compulsory कर दिया तो ये invention काफी ज़्यादा popular हो गया जिसका फायदा दूसरी car company ने करोडों कमा कर उठाया गाईज इसका मतलब साफ है कि business में की गई एक छोटी सी गलती भी आपको भारी नुकसान पहुचा सकती है गाईज इसके बारे में आपका क्या ख्याल है comment section में जरूर लिखेगा और ऐसे amazing videos के लिए share, subscribe and like जिलते हैं अगली वीडियो में